नमस्का दूस्तों स्टॉक एनलिसिस की और एक विडियो में आपका आटिस्वागा करता हूं मैंने समवार के लिए तीन स्टॉक निकाला है यह स्टॉक को आपको प्रिवर ट्रेडिंग करना है इसमें सबसे पहला स्टॉक आया है फ्रेंस आईसे एसे याई बेंग आप यहा यहां से लेके यहां टा ग्रीन वाली और आप यहां पर चेक भी करोगे कि यहां पर कुछ डवल्यू पैटन जैसा हमें दीख रहा है और डूसरा सिनेर्य हो रहा है कि यह ब्लैक कला का जो लाइन जो किया है मैंने वो टूहंड्रेट मूई एवरेच का लाइन है तो उसके फ्राइडय को उसने क्लोज किया है और उसका क्लोजिन आया है फ्रेंश सेवन 155.70 अगर सवंग्वार को फ्रेंश को एसे ये ऐसी बेंक 750 जिएवन 151.80 याने 758 को ब्रेक करेगा तो उसका पहला तागर आने की सम्भाण आयो श्यूमश दागर असका है 775 और यह जो रेट लाइन जा रहा है यह से वापस मोड़ भी सकता है तो आप आपके इसाब से प्रफिर बूक कर सकते हो यह जो दिन स्टॉप निकाला है मैंने वह सवंवार के लिए है फ्रेंस ओके फ्रेंस तो मैं इसको फ्राइस लेबर भी लगा लेता हो प्रेंस डुक्ति एट ड्रेक करेगा तो उसका पहला तार्गेट आ सकता है 765 और यह रहेगा हमारा त्रेंड लाइंग का है और उसके उपर तीसा तारगेट है 775 दूसरा स्थोक है फ्रेंज बार कृष्ण इंडरस्टी फ्रेंज इसमें भी आप डेली चार्ट में चेक करो अगे फ्रेंज तो इसने भी यह यह त्रेंड लाइंग के पास जाने की कोशिश कर रहे हैं वन टाइम तू टाइम थैम फो टाइम उसने प्रेक करने के कोशिश की लिए बार बार वह निचे आता गया तो अभी वन डे की चार्ट में आप चेक करोगे तो उसने क्वान विल्टाइब बनाई ह प्रैंज, वन डिटी Camdel में अगर हो सकता है, 2296 Brick करेंगा, क्रेंज, 2296 फ्रैस डिबबभ में लगा लता हूं 2295 Brick करेंगाarrive, तो इसका पहला Target हो आशकता है 2317 और इस Trade Line के पास जाने के, जाक़ रिजन भी आ सकता है जिसका रहाएगा 2322 और अगर इसके उपर निकल गया तो इसका टार्गेट आ सकता है 2330 ओके फ्रेंट्स यह हो गए हमारा वायत रिसना इंद्रस्ट्री प्रेंट्स चोटा सा स्टॉक है एक्जाइट इंद्रस्ट्री तो उसमें भी आप चेक कोरेंगे वन डेकी केंडर में उसने ये पूरा एक स्टान था ये प्रेंट्न ऌनेकी कोसिस की लेकिन वह भे नहीं कर पाय और यहां पे आप देखो कई के फीट टाइम उसने यह ब्रेक यहांट यहाँ इसे चोटा सा स्टॉक है प्रैंट्स अगर समवा को यह 146 निकालेगा फ्रेंश जिसका प्राइस लेबल लग लेता हूं फ्रेंश में 147.60 निकालेगा तो इसका तार्गर आ सकता है 150 के करीब जा सकता यह सब अगर इसका भी ब्रेक किया तो यह 153 तक जा सकता है यह एक्साइट इंडरस्ट्री टेंश यह तीनो स्टॉंक जो मैंने आपको दिये है वह सव्वार के लिए है और मंगबार के लिए हो सकता समवार को ही आपको यह त्रेट करना पो रहेगा वह सकता तो इसको पहले पेपर ट्रेडिंग करो वाद में अगर आपको अच्छा झाल